नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज फोर्ड नेशन और मैं हूँ प्रियादर्शन IPS अधिकारी विकास बैभग यह नाम तो आपने सुना ही होगा क्योंकि IPS विकास बैभग इन दिनों गाली खाने के कारण परिशान है IPS विकास बैभग ने खुद इस बात की घोषना ट्वीटर पर की थे कि उन्हें उनके वरिये अधिकारी द्वारा गाली दी जाती है उनके लेकर के अभद्र भाषाओं का प्रियोग किया जाता था और इससे वे काफी व्यतित हैं तो क्या IPS विकास बैभव अब अपने प्रसासनिक कामकाज को छोड़ करके और राजनीती करेंगे यह बड़ा सवाल इसलिए है क्योंकि इस प्रिकार से IPS विकास बैभव ने इन दिनों लगातार सोसल मीडिया पर कुछ संकेत दिये हैं उससे यह बात सामने आ रही है कि संभव है अगले आने वाले कुछ दिनों में विकास बैभव अपना IPS का पद छोड़ दे और वे संभव है कि राजनिती में उतर जाए यह इसलिए महत्पूर्ण है कि अगर आप पिछले कुछ समय की IPS विकास बैभव की गतिविधियों को देखेंगे तो विकास बैभव लगातार अलग-अलग कार्णों से सुर्खियां बटोर रहे हैं और बिहार में काफी लोग कारी के रूप में हुए जिन्होंने ना केवल नक्सली गतिविधियों के खिलाप या फिर कानून व्यवस्ता सुधारने में विधिव्यवस्ता को दुरुस्त करने में अपनी बहतरीन भूमिका आदाकी बलकि लोगों का दिल जीत लिया इतना ही नहीं वर्स 2015 में तो जब अनंत सिंग यानि की मुकामा के बाहुबली विधायक अनंत सिंग को गिरफ्तार करने की बारी आई तो पटना के SSP पदपर रहते हुए विकास वेभब ने उनके खिलाब भी बरी कारवाई की थी और अनंत सिंग को गिरफ्तार किया था इससे भी वे काफी सुर्खियों में रहें किसी तरीके से जब वो एनाईय में थे तो एनाईय में भी उनके काम की सराहना हुई और बाद में जब वे प्रमोशन हुआ उनका और फिर डी आईजी बने और मौझुदा सभी में आईजी हैं तो इन दिनों वो अपने एंजीयों के स्थाथ बिहार में सिक्षा की गु छवी पेश करने के लिए लगातार प्रयासरत हैं इन सब के बीच अचानक से उनका यह एक सोचल मीडिया पर ट्वीट वाइरल होता है जिसमें वो बताते हैं कि उनकी जो डीजी रेंग की अधिकारी सोभा अहुत कर हैं वो उन्हें गाली देती हैं और बाद में इसे लेकर उन्हें यह जरूर कहा कि यह वो प्रकरन हुआ है हम उसकी जांस तो कराएंगे लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि एक अधिकारी का सोचल मीडिया पर आकर के इस तरीके से अपने विभाग के अंदर की बातों को करना उचित नहीं है यहा अनुशाशन हींता है इसलिए इसमें विकास बेभव को भी संयम बरतना चाहिए लेकिन विकास बेभव ने उसके बाद भले अपना ट्वीट डिलीट कर दिया हो लेकिन लगातार वो जिस प्रकार से दारशनिक अंदाज में कई बातें लिख रहे हैं उससे इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि संभव है कि आगे आन लेकिन इसे लेकर के अभी तक विकास बेभव की और से कुछ भी नहीं कहा गया है विकास बेभव ने जब गाली देने वाला प्रक्रण उजागर किया तो उसके बाद उन्हें नोटिस जारी हुआ है हाला कि विकास बेभव ने दो महिने की छुट्टी का आवेदन दिया था लेकिन उनके छुट्टी का आवेदन मंजूर नहीं किया गया है और अब अगर आप देखिएगा कि उनके कुछ हाल फिलहाल के जो सोसल मीडिया के पोस्ट हैं तो उसमें उन्होंने यहां तक लिख हाँ कि यात्री मन व्याकुल है बंधनों से मुक्त होना चाहता है परिष्थितियां अवरोध उत्पन करती भले प्रतीत हो रही हो परन्तु यात्री मन यह भी जानता है कि यात्री मन को कोई बांध नहीं सकता है जो निर्धारित है वह स्वैम अपना मार्ग प्रसस्त से समाया है परन्तु कर्म ही महत्वपूर्ण है यात्री मन बंधनों से मुक्त होना चाहता है कहने का एक त्रिके से सीधा सीधा अर्थिया भी निकाला जा सकता है कि आखिर विकास वैभव का यात्री मन किन बंधनों से मुक्त होना चाहता है क्या वे IPS की नौकरी वाले का यात्रीमन को बंधनों से मुक्त करने वाला पोश्ट है तो क्या करेंगे विकास बेभब से जुरे हुए जो सूत्र हैं और जो अलग-अलग मीडिया के रिपोर्ट से उसकी माने तो विकास बेभब आगे आने वाले समय में बेगु सराज संसद्य चेतर से चुनाव भी लर सकते हैं इसे लेकर के उनकी तरब से कोई सीधी सीधी बात तो नहीं की गई है लेकिन माना जा रहा है कि जिस प्रकरण के बाद वो एक बार सुर्खियों में हैं उसके बाद उनका जो यात्रीमन बंधनों से मुक्त होना चाहता है वह बंधन से मुक्त आईपीएस की नौकर सकते हैं बेगु सराई के मौझूदा सांसा जो हैं गेराज सिंग वह अगला जो लोकसभा का चुनाव है संभाव है नहीं लरें क्योंकि जिस प्रकार से भारते जनता पार्टी सत्तर वर्ष से जादा उम्र के नेताओं को राजनिती में किनारे करती है तो आगे आने वाले दिनों में संभाव है गेराज सिंग को भाजपा टिकेट नहीं दे उस इस्तिती में एक चहरे के रूप में विकास बैभव को भारते जनता पार्टी उतार सकती है लेकिन इसे लेकर के अब तक न तो भाजपा की ओर से न तो विकास बैभव की ओर से ना कि उनके जो निकट विकास वैभव अपनी नौकरी छोड़ दें और नौकरी छोड़ करके वे शिक्षा के छेत्र में और साथी साथ बहतर तरीके से बिहार के युवाओं को अलग-अलग छेत्रों में प्रूत्साहन देने के लिए किसी NGO के माध्यम से काम करें तो देखना होगा कि अब विकास वैभव का यात्री मन जो व्याकुल है वह व्याकुल यात्री मन किन बंधनों से मुक्त होगा और बंधनों से मुक्त होगा तो क्या उनके बंधन की अगली करीर राजनिती होगी या फिर समाद सेवा के छेत्र में अपने NGO के माध्यम से वे ब कर दने इस ते पंचेने होगा है और गड़ जिदो मिन कर ठोग अ मacas करने ही और इस βान सव इसक धर फबाव दानयों किर देए कर दोगाकी कमान बाता तो पीक कर दो जदो का दिदिन है इस तरहमि faculty captain